सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। मेरा नाम है अंकित और दोस्तों अगर आप driving licence बनवाना चाहते हो तो आप खुद ही online driving licence अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों कैसे करना है वो मैं यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब का बटन नीचे है दोस्तों, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले गूगल में आना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है परिवहन, परिवहन डॉट जी ओ वी डॉट इन की वेबसाइट पर चले जाना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है दोस्तों। यहाँ पर online सर्विसेज में नीचे driving licence related service के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, आपको चूज़ करना है अप्लाई फॉर learning licence, उसके ऊपर क्लिक कर दो। क्या-क्या प्रोसेस करना है वो सारी स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर दी गई है। तो हम वन बाय वन यहाँ से आप स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, application does not have hold any driving licence learning licence issued by India. उसके बाद यहाँ पर आप अपना आरटीओ सिलेक्ट कर लो। जैसे आरटीओ सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको learning licence के लिए कौन सी जगह पर टेस्ट देने जाना है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है और सबमिट पे क्लिक करना है। ये learning licence के लिए आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जो नंबर डाला उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डाल, डालने के बाद ऑथेंटिकेट विथ सारथी पे क्लिक करना है। फॉर्म हमारा ओपन हो चुका है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना आरटीओ सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेम ऑफ द एप्लीकेंट, तो यहाँ पर आपको first name, middle name and last name डाल देना है। उसके बाद रिलेशन में आपको अपने फादर का नेम डाल देना है। यहाँ पर फादर सिलेक्ट करना है और फादर का फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम डाल दो। जैसे आप फादर का नेम और अपना नेम डालोगे तो full name as per record में यहाँ पर आपका नेम पूरा आ जाएगा। यहाँ पर आप अपना जेंडर सिलेक्ट कर लो। उसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ, तो आपका बर्थ कहाँ पर हुआ है सिलेक्ट कर लो। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, अपना एज यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद क्वालिफिकेशन आप डाल दो। ब्लड ग्रुप अगर आप डालना चाहो तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपका ब्लड ग्रुप हो। उसके बाद लैंडलाइन नंबर आप डा-, डालना चाहो तो डाल सकते हो। ईमेल आईडी भी यहाँ पर आपको डाल देना है। ईमेल आईडी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर हमें एड्रेस डालना है। तो जो भी आपका एड्रेस है वो पूरा एड्रेस यहाँ पर फिलअप कर देना है। और यहाँ पर कितने साल से आप यहाँ पर रह रहे हो इस एड्रेस पे, तो नीचे वो भी आपको डाल देना है। अगर प्रेजेंट एड्रेस ही परमानेंट एड्रेस है तो यहाँ पर सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पे क्लिक करोगे तो एज इट इज़ यहाँ पर एड्रेस आपका फिलअप हो जाएगा दोस्तों।
अभी व्हीकल सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर एक ही शो होगा motorcycle without गियर, क्योंकि आपकी एज है 18 से कम है, 18 साल से कम है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर फिलअप फॉर्म वन, तो यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी हमें फिलअप करना है। तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं और फॉर्म ओपन हो चुका है। दोस्तों मैं जैसे यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ वैसे ही आपको फिलअप कर लेना है, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप फिलअप कर लो। इसका भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है क्या ये क्या क्या चीज़ है वो विस्तार से मैंने दे दिया है। ठीक है, I have a पे क्लिक कर दो और ओके पे क्लिक कर दो। Okay, self declaration form submit हो चुका है। यहाँ पर बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों ऑर्गन आप डोनेट करना चाहो तो यस कर दो, अदरवाइज यहाँ पर आप नो कर दो और सबमिट वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है और यहाँ पर हम ओके पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पर आपको ओके ओके पे क्लिक करना है। Are you sure to want to submit, okay. तीन बार यहाँ पर आप ओके करोगे तो आप नेक्स्ट पेज पर चले जाओगे और यहाँ पर दोस्तों आपका एप्लीकेशन है हो चुका है, जनरेट हो चुका है। अभी हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों अभी एप्लीकेशन का जो पोर्टल है ओपन हो चुका है। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके अभी हमें अपलोड फॉर डॉक्यूमेंट, तो वो ऑलरेडी सिलेक्ट आएगा। सबमिट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको फिर से एक बार सबमिट करना होगा और आपका ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा फ़ोटो और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का। दोस्तों तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो डॉक्यूमेंट में क्या क्या है, age proof, parent parent consent form यहाँ पर आपको फिलअप करना है और एड्रेस प्रूफ भी यहाँ पर आपको डाल देना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर एड्रेस प्रूफ पहले या फिर एज प्रूफ यहाँ पर मैं अपलोड करने वाला हूँ सबसे पहले। तो एज प्रूफ में दोस्तों आप अपना आधार कार्ड यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है photo ID card issued by central and state government वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। ओके, तो ये मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, जैसे आप सिलेक्ट करोगे रिफ्रेश होगा एक बार और उसके बाद यहाँ पर और कोई चीज़ भरने की ज़रूरत नहीं है। आप ब्राउज़ पे क्लिक कर लो और अपना आधार कार्ड है वो सिलेक्ट कर लो और अपलोड पे क्लिक करना है। याद रहे ये जो फाइल है वो 500 के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ओके, यहाँ पर आप कंफर्म पे क्लिक कर दो दोबारा इसको कंफर्म करने के लिए। ओके, एज प्रूफ अपलोड हो चुका है। अभी हम एड्रेस प्रूफ अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम एड्रेस प्रूफ में भी आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको सेम ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करना है वापस और यहाँ पर ब्राउज़ पे क्लिक करके फिर से हम आधार कार्ड को अपलोड कर देते हैं और यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों फिर से यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो हमारा एड्रेस प्रूफ भी अपलोड हो चुका है। अभी यहाँ पर हमें पेरेंट कंसेंट फॉर्म अपलोड करना है दोस्तों। तो एक ब्लैंक पेज लेना है और ब्लैंक पेज पे फादर को यहाँ पर राइटिंग में देना है कि मेरा बेटा है वो या फिर बेटी है तो ये लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहा है और मैंने इसको अनुमति दे दी है कि ये अप्लाई कर सके और यहाँ पर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो बस ये वाला इतना लिख के आपको साइन करवा लेना है और यहाँ पर अपलोड करना है। तो अपलोड क्या करना है, फिर से ब्राउज़ पे क्लिक करना है। जो आपने लिखवाया है राइटिंग में वो आपको सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पर और यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करना है दोस्तों। तो हमारा जो पेरेंट कंसेंट फॉर्म है वो भी अपलोड हो चुका है और यहाँ पर देखो नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपको। ऑल डॉक्यूमेंट आर सब सक्सेसफुली अपलोडेड हो चुका है। फिर से दोस्तों यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। अभी अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, तो फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है तो प्रोसीड पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों दो ऑप्शन आपको नीचे मिल जाएंगे फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड के। याद रहे फ़ोटो और सिग्नेचर आपका 20 KB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसका भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो हम ब्राउज़ पे क्लिक करके फ़ोटो यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं और अपलोड सिग्नेचर पे क्लिक करके यहाँ पर हम सिग्नेचर भी अपलोड कर लेते हैं दोस्तों। ओके, यहाँ पर अभी नीचे अपलोड एंड व्यू फाइल्स पे क्लिक करना है। तो देखो राइट साइड पे आपका जो फ़ोटो एंड सिग्नेचर आ जाएगा। तो यहाँ पर save photo and signature image files पे क्लिक कर दो। नीचे स्क्रॉल करोगे तो इंसर्टेड सक्सेसफुली आ चुका है। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ पर हमें नीचे स्क्रॉल करना है। अभी हमें learning licence के लिए स्लॉट बुक करना है तो फिर से हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम प्रोसीड टू बुक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी सूटेबल आपका डेट है, मतलब कि जो ग्रीन है वो अवेलेबल है, तो वहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना है कोई भी एक डेट जो अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक डेट सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप डेट सिलेक्ट करोगे तो राइट साइड पे जो भी स्लॉट अवेलेबल होगा, जो भी टाइम का, वो यहाँ पर आपको उस डेट का शो होगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक जो स्लॉट है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ और अभी यहाँ पर बुक स्लॉट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर कंफर्म टू स्लॉट बुक पे क्लिक करना है। तो जैसे आप करोगे क्लिक तो यहाँ पर देखो हमारा जो एप्लीकेशन है हो चुका है। तो अभी आप प्रिंट करना चाहो तो यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हो, लेकिन कैसे करना है वो बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दो, उसके बाद फिर से नीचे स्क्रॉल कर दो। अभी हमें करना है फ़ी का पेमेंट, तो यहाँ पर प्रोसीड पे फिर से क्लिक करना है। तो दोस्तों पेमेंट आप यहाँ पर जो डिटेल्स है वो यहाँ पर सारी शो हुई कि जो आपको पेमेंट करना है नाइन हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है। तो इसमें सारी डिटेल्स आ जाती है क्या क्या पेमेंट है। तो यहाँ पर एस बी आई ई पे सिलेक्ट कर लो, कैप्चा डाल दो और पे नाउ पे क्लिक कर दो।
फिर से यहाँ पर I agree पे क्लिक करके आपको प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप UPI, debit card, credit cards, wallet से भी पेमेंट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर भीम यूपीआई वाला ऑप्शन है वो सिलेक्ट करूँगा। यहाँ पर एंटर यूपीआई आईडी वाला ऑप्शन में सिलेक्ट करूँगा। आप क्यूआर कोड भी यूज़ कर सकते हो स्कैन के लिए। यूपीआई आईडी डाल देना है और वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दो। ओके, मेरा यूपीआई आईडी वैलिडेट हो चुका है। अभी हम पे नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो पेमेंट दोस्तों हो रहा है। अभी जो भी आपका यूपीआई मर्चेंट है वह उस पर ऊपर एक आपको नोटिफिकेशन आएगा पेमेंट का, आपको कंफर्म कर लेना है। जैसे आप कंफर्म कर लेते हो तो देखो पेमेंट हमारा हो चुका है। Click here for print receipt, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अभी हमें यहाँ पर रेडियो बटन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर कैप्चा डाल देना है। प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करना है। रिसिप्ट हमें ये प्रिंट कर लेना है। यहाँ पर देखो issue new L, issue new DL, आपका जो फ़ी पेमेंट फॉर्म सेवन का हो चुका है और एलएल टेस्ट का भी पेमेंट हो चुका है दोस्तों। अभी आपको driving licence आने तक कोई भी पेमेंट नहीं करना है। इसको हम प्रिंट कर लेते हैं। ओके, सेव कर लिया है हमने। उसके बाद इसको क्लोज कर लेते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर फिर से यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर राइट साइड पे सारे फॉर्म्स यहाँ पर अवेलेबल है, तो हम सारे फॉर्म्स है वो डाउनलोड कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, print L L slot acknowledgement slip को डाउनलोड कर लेना है। एल एल स्लॉट जो हमने बुक किया वो, तो इसको हम पहले डाउनलोड कर लेते हैं। ओके, सेव इज प्रिंट, और ये डाउनलोड हो चुका है, हमने सेव कर लिया है। वैसे ही आपको सारे फॉर्म्स है वो डाउनलोड कर लेने हैं। तो यहाँ पर हम फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो अभी आपने जो भी डेट एंड टाइम सिलेक्ट किया है उस डेट एंड टाइम को आपको learning licence के एग्ज़ाम के लिए जाना है, जो कंप्यूटर टेस्ट रहेगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको अपना रिसिप्ट लेकर जाना है, अपना learning licence का एप्लीकेशन लेकर जाना है और अपने जो भी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किए थे वो सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल आपको साथ में लेकर जाना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, learning licence का एग्ज़ाम होगा तो तुरंत आप पास होने के बाद आपको learning licence दे दिया जाएगा और उसके ठीक एक महीने बाद आप driving licence का स्लॉट है वो बुक कर सकते हो दोस्तों।
Driving licence का slot बुक कैसे करना है वो भी मैंने बताया है, और आपको अगर फेल होते हो तो रीटेस्ट का फ़ी पेमेंट कैसे करना है।
जी हाँ दोस्तों, driving licence के और भी वीडियोस मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, अगर आप वो भी मैंने सारी डिटेल्स है और वीडियोस है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए है दोस्तों, तो वहाँ पर जाकर भी आप देख सकते हो दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और, और भी driving licence, Aadhaar card related, PAN card related सारे वीडियोस आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और दोस्तों और भी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे बताएं, मैं आपकी हो सके उतनी हेल्प करूंगा। Thank you so much for watching. Subscribe करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you so much for.